नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? चैप्टर नंबर 19 यहाँ पे शुरुआत कर रहे हैं, climax and disintegration of the Mughal empire. पता है वीडियोस थोड़ी लेट हो गई हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो को मैं थोड़ा लंबा बनाने की कोशिश करूंगा। Rise of Maratha, early career of Shivaji, Shivaji के अर्लियर कैरियर के बारे में भी बातचीत होगी। आगे ट्रीटी ऑफ पुरंदर, शिवाजी जब औरंगजेब से मिलने आगरा गए और ओवरऑल क्यों औरंगजेब की शिवाजी के साथ ब्रीच हो गई, और ये जो औरंगजेब का आप कह लो सिपह सलार था राजा जयसिंह, ठीक है, जयसिंह ने बहुत हद तक शिवाजी को और औरंगजेब को पैसिफाई कराने की कोशिश की, पूरी तरीके से शिवाजी को मुगल खेमे में लाने की कोशिश की, लेकिन औरंगजेब एक्चुअली में शिवाजी को ज्यादा इंपॉर्टेंस देता नहीं था। इसके चलते ओवरऑल औरंगजेब से गलतियां हुई और शिवाजी और औरंगजेब के बीच में एक प्रकार की कोई मांडवली हो नहीं पाई, और बाद में शिवाजी औरंगजेब के दुश्मनी बन गए। और उसके बाद जो दौड़ाया है औरंगजेब को उन्होंने, ऐसा नहीं है कि शिवाजी ने ओपन बैटल में औरंगजेब को हरा दिया, नहीं, ऐसा नहीं हुआ है, लेकिन औरंगजेब की नाक में दम कर दिया, परेशान हो गया औरंगजेब, रो ही गया होगा वो शिवाजी के सामने। तो इस पूरी की पूरी स्टोरी को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सबसे पहले समझते हैं द राइज ऑफ मराठास। अगर आप देखो तो हमने पहले ही बात की है कि अहमदनगर और बीजापुर, इन दोनों के एडमिनिस्ट्रेटिव और मिलिट्री सिस्टम्स में मराठास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहे। अहमद, बीजापुर, गोलकोंडा, छोटी छोटी प्रिंसिपैलिटीज थी साउदर्न इंडिया की, और इनके ऊपर इंडिविजुअल तरीके से भी मराठास ने कंट्रोल पाने की कोशिश की है। ये पूरी की पूरी जो भी अहमदनगर बीजापुर वाली पॉलिटिक्स थी, मैं पहले की वीडियोस में आपको समझा चुका हूं, ठीक है। अब मुगल्स बहुत हद तक इंटरेस्टेड थे डेक्कन में, अकबर के समय पे तो इतना इंटरेस्ट था नहीं, बट जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब, औरंगजेब ने तो खासा डेक्कन में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट दिखाया। ओके, अब देखिए, अगर आपको डेक्कन पे राज करना है तो मराठास को पैसिफाई करना ही पड़ेगा, उनको अपने खेमे में मिलाना ही पड़ेगा। तो चाहे अहमदनगर हो, चाहे बीजापुर हो, चाहे गोलकोंडा हो, चाहे मलिक अंबेर हो, चाहे मुगल गवर्नर्स हो, कहीं ना कहीं सबने मराठास को पैसिफाई करके अपनी तरफ यहाँ पे खींचने की कोशिश की है। और देखिए, मराठास में भी बहुत सारी अलग-अलग फैमिलीज थी। अगर आप देखो तो मोरे फैमिली, घाटगे फैमिली, निम्बलकर, तो अलग-अलग रीजन्स में जो मराठास थे वो डोमिनेंट थे, एक फैमिली थी वो। ओवरऑल आप उनको उस पूरी की पूरे आप कह सकते हो कम्युनिटी को आप मराठास बोल सकते हो, बट उसके अंदर बहुत सारी अलग-अलग फैमिलीज थी और ये फैमिलीज अपने अपने इलाकों में बहुत डोमिनेंट थी, लोकल लेवल पे इनकी अथॉरिटी चला करती थी, लेकिन शुरुआत से कोई सेंट्रलाइज्ड राज नहीं था, ठीक है ना। मराठास मिल के सेंट्रलाइज्ड पॉलिटिकल पावर नहीं डेवलप कर पा रहे थे और इस प्रकार की पावर को पहली बार डेवलप करने की शुरुआत की शाहजी भोसले साहब ने। शाहजी भोसले के ही बेटे थे आपके शिवाजी। ओके, शाहजी भोसले और शिवाजी के बारे में मैंने हल्की फुल्की इन्फो अपनी पहले की वीडियोस में भी दी है, अगर आप देखते आ रहे हैं तो आपको हल्का फुल्का पता होगा। अहमदनगर में ओवरऑल पॉलिटिक्स में शाहजी भोसले बहुत ज्यादा इन्वॉल्व थे, मुगलों के साथ पहले डिफाई किया, फिर उनके खेमे में गए, फिर बाहर निकल गए, ये सब चीजें चलती रहती थी। ओके, 1636 में शाहजी ने जो भी टेरिटरीज के ऊपर डोमिनेट कर रहे थे उन टेरिटरीज की आप कह लो कमान बीजापुर के सुल्तान को दे दी, बीजापुर के सुल्तान की सर्विस में चले गए, कर्नाटका के इलाके में एक्टिव हो गए। तो कुल मिला के अगर आप देखोगे तो जो मराठास थे वैसे तो वो बहुत पावरफुल थे, बट एक्चुअली में पॉलिटिकल पावर की शुरुआत शाहजी भोसले से हुई और उसके बाद कौन लीडर आएगा? शिवाजी। शाहजी भोसले ने जो प्लेटफॉर्म तैयार किया था उसको कैपिटलाइज करने के लिए बहुत एबल रूलर की जरूरत थी, बहुत एबल इंडिविजुअल की जरूरत थी और वो सारी क्वालिटीज शिवाजी में थी। ठीक है, तो अगर आप देखो तो शाहजी ने एक सेमी इंडिपेंडेंट प्रिंसिपैलिटी बनाने की कोशिश की बैंगलोर में, जैसा कि मीर जुमला ने करने की कोशिश की थी, जो कि गोलकोंडा का नीडल नोबल था। मीर जुमला के बारे में पहले बात कर चुका हूं वीडियोस में, यहां दोबारा बातचीत नहीं करूंगा। तो डेक्कन में, साउथ इंडिया में ओवरऑल अलग-अलग जगह पे लोकल लेवल पे बहुत सारे प्लेयर्स अपनी लोकल पावर स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे, चाहे वो मीर जुमला हो गोलकोंडा का नोबल, चाहे वो वेस्टर्न कोस्ट पे एबेनिसियंस हो, चाहे सीदीज हो, चाहे मराठाज हो, सब लोग अपने अपने लेवल पे अपनी कह लो कि जो इंडिविजुअल लोकल अथॉरिटी है उसको स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे। अब बात करते हैं early career of Chhatrapati Shivaji Maharaj. ठीक है ना, अब चूंकि कई बार नाम इनका आएगा तो मैं इनको शिवाजी ही यहां पे बोलूंगा विद ड्यू रिस्पेक्ट। तो देखा जाए तो शाहजी भोसले जो कि शिवाजी के पिताजी थे, इन्होंने अपनी पूना जागीर छोड़ी और ये किस, किसके पास? अपनी सीनियर वाइफ जीजाबाई के पास, और इनका माइनर सन था शिवाजी। और ये निकल गए, इनको और भी बहुत जगहों पे एडमिनिस्ट्रेशन देखना था। अब शिवाजी बहुत छोटे से ही इस एडमिनिस्ट्रेशन में माहिर थे। 18 साल की उम्र पे ही उन्होंने बहुत सारे हिल फोर्ट्स के ऊपर कब्जा कर लिया, चाहे वो पूना का हो, राजगढ़ का हो, कोंधाना का हो, तोमा का हो। 1645 से लेकर 1647 में इन किले के ऊपर किसने कब्जा कर लिया? शाहजी ने, शिवाजी ने कब्जा कर लिया। शिवाजी को एक्चुअली में जो इनकी इनिशियल ग्रूमिंग हुई थी वो की गई थी दादाजी कोंदा देव द्वारा। दादाजी कोंदा देव की मृत्यु हो गई 1647 में। उसके बाद शिवाजी खुद के मास्टर बन गए, वो हर चीज अपने हिसाब से करने लगे। जो भी उनके फादर शाहजी भोसले जागीर छोड़ के गए थे उसका एडमिनिस्ट्रेशन पहले दादाजी कोंदा देव देख रहे थे, वो सीधे सीधे शिवाजी के पास आ गए। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए, हो सके तो ज्वाइन बटन दबा के हेल्प करें, इससे काफी मदद मिलती है। तो please click the join button if possible. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, telegram group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। अच्छा, ऐसा नहीं है कि शिवाजी ने केवल मुगलों से लड़ाई की, आपस में मराठास में भी काफी लड़ाई हुई है। जैसे कि एक मराठा चीफ था चंद्र राव मोरे। चंद्र राव मोरे को 1656 में हरा के जावली नाम की जगह को कब्जाया शिवाजी ने। ओके, और अगर आप देखोगे तो जावली किंगडम था और जो मोरेस का एक्युमुलेटेड ट्रेजर था, जब ये यहाँ पे शिवाजी को मिला तो ओवरऑल शिवाजी की जो फाइनेंशियल हालत थी वो काफी अच्छी हुई, और ये सब शिवाजी को ट्रैकरी, धोखे के दम पे मिला। देखिए यहाँ पे ओवरऑल अगर आप देखो तो नो डाउट शिवाजी को एक हीरो जी की तरह, हीरो की तरह देखा जाता है। कहीं ना कहीं औरंगज़ेब को आ रहा है। ओवरऑल जिस इलाके में शिवाजी रहते थे, उस इलाके में धर्म के नाम पे ज़्यादा उत्पात नहीं मचा। लेकिन अब आप समझिए, ये मीडवल टाइम्स है। जब भी शिवाजी के इलाके में कोई दूसरा अटैक करता था, चाहे वो मुगल हो या फिर शिवाजी किसी दूसरे के इलाके में अटैक करते थे, तो उस केसेस में जिस इलाके में अटैक हो रहा है, उस इलाके के लोगों की जो आम आदमियों की ज़िंदगी थी वो तबाह हो जाती थी। क्योंकि लूट आपके मराठा सोल्जर्स भी करते थे, ठीक है ना, क्योंकि ये मीडिवल सोसाइटी थी। ये चीज आपको यहाँ पे समझनी पड़ेगी, ये आज का हिंदुस्तान नहीं है, मीडिवल टाइम्स अलग थे, वहाँ पे डील करने के तरीके अलग थे। बहरहाल अगर आप देखो तो मवाला के आसपास के इलाके में शिवाजी अनडिस्प्यूटेड मास्टर हो गए जब उन्होंने जावली के ऊपर कब्जा किया। ओके, और फिर आप देखोगे कोंकण के आसपास का जो कोस्टल इलाका था, सतारा के आसपास का इलाका था, ये पूरी तरीके से शिवाजी के अंदर आ गया। और बाद में जो मवाली के फुट सोल्जर्स थे वो भी शिवाजी की आर्मी में आ गए। तो इससे शिवाजी की जो ओवरऑल कंडीशन थी वो बहुत स्ट्रांग हुई और शिवाजी ने और आप कह सकते हो पुणे के पास जो हिल फोर्ट्स थे उनके ऊपर यहाँ पे कब्जा किया। फिर आप देखोगे कि शिवाजी यहाँ पे बीजापुर, गोलकोंडा, अहमदनगर इनके साथ भी कहीं ना कहीं कंफ्लिक्ट में आ रहे थे। देखिए यहाँ बहुत सारे पैरेलल प्लेयर्स हैं, ठीक है ना। साउथ इंडिया में ऊपर से मुगल एंट्री करना चाहते हैं, अहमदनगर, बीजापुर, गोलकोंडा तो है ही, ऊपर से शिवाजी अपनी जगह बना रहे हैं अब। तो अब ओवरऑल जब शिवाजी अपनी जगह बना रहे हैं तो बीजापुर, गोलकोंडा, अहमदनगर के सुल्तानों से कहीं ना कहीं तो प्रॉब्लम हो ही जाएगी, मटमुटाव हो ही जाएगा। तो बीजापुर और शिवाजी की बन नहीं रही थी। उसी समय पे बीजापुर के ऊपर धावा बोल दिया मुगलों ने सोलह सत्तावन में। तो चूँकि मुगलों ने सोलह सत्तावन में बीजापुर के ऊपर धावा बोल दिया तो बीजापुर ओवरऑल शिवाजी के अगेंस्ट ज्यादा लड़ा नहीं पाया। ओवरऑल अगर आप देखोगे तो एक समय पे शिवाजी ने औरंगजेब के साथ भी निगोशिएशंस किए, लेकिन उसके बाद फिर औरंगजेब और शिवाजी की बनी नहीं। तो बहुत बार औरंगजेब के इलाके में घुस के शिवाजी ने बहुत लूटपाट मचाई, उसके इलाकों को कब्जा लिया, दौलत को कब्जा लिया, और औरंगजेब को समय समय पे अपनी औकात याद दिलाते रहे कि तुम हो क्या। एक्चुअली में औरंगजेब से बढ़ता तो किसी की भी वैल्यू नहीं थी उस समय पे, लेकिन सोचो मुगलों की टेरिटरी में घुस के वहीं पे लूटपाट मचा देना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी। और इसलिए औरंगजेब बिल्कुल पसंद नहीं करता था शिवाजी को। जब आप देखोगे कि औरंगजेब की कुछ समय के लिए बीजापुर के रूलर के साथ बन गई, उस समय पे भी शिवाजी को भले माफ कर दिया था औरंगजेब ने, लेकिन शिवाजी के ऊपर औरंगजेब भरोसा नहीं करता था। औरंगजेब कैसे भरोसा करेगा? औरंगजेब को चाहिए गुलाम, और शिवाजी गुलाम थे नहीं, ठीक है ना। इसीलिए औरंगजेब को कभी शिवाजी पसंद नहीं आते थे। ओके, तो मुगल और बीजापुर का जो बॉर्डर इलाका है वहाँ पे औरंगजेब ने साफ साफ बोल दिया बीजापुर के सुल्तान को कि भैया तुम शिवाजी को यहाँ डिप्यूट मत करो, क्योंकि औरंगजेब जानता था कि शिवाजी कभी भी उसके इलाकों में अटैक कर सकते हैं, लूटपाट कर सकते हैं। तो इसीलिए औरंगजेब ने बीजापुर के सुल्तान से बोल के शिवाजी को और साउथ में डिप्यूट करवाया कर्नाटका के आसपास के इलाके में, ताकि मुगल टेरिटरीज के अंदर शिवाजी ना घुस पाए।
ओके, तो ये सब चीजें ओवरऑल यहाँ पे। अच्छा, एक और बात है, यहाँ पे थोड़ी किस्मत ने भी शिवाजी का साथ दिया। जब शिवाजी ओवरऑल मुगल डोमिनेंस में घुस के औरंगजेब को चैलेंज कर रहे थे, उस समय पे एक्चुअली में औरंगजेब काफी बिजी था। नॉर्थ में आप देख सकते हो कि बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स थे, बहुत सारे इंटरनल रेबेलियंस थे, बहुत हद तक नॉर्थ वेस्ट काबुल के आसपास के इलाकों में भी औरंगजेब को जाना पड़ा। तो औरंगजेब इन सब जब एक्सपेडिशंस में बिजी हो गया ना, उस समय पे शिवाजी को थोड़ा और मौका मिल गया अपने डोमिनेंस को कंसोलिडेट करने का और औरंगजेब के इलाके में घुस के थोड़ा बहुत बूटी कमाने का, लूटपाट करने का। ठीक है भाई। फिर अगर आप देखोगे तो कोंकण के आसपास के बहुत से इलाके, वेस्टर्न घाट्स के आसपास का बहुत सा इलाका, ये सब कहीं ना कहीं शिवाजी कब्जा कर चुके थे। ओके, अब जब overall Shivaji as a Maratha general सामने आ रहे थे, जिनके हाथ में रियल पॉलिटिकल पावर थी, ना वो बीजापुरी नोबल थे, ना ही वो मुगल नोबल थे, ना गोलकोंडा, ना अहमदनगर, वो खुद के एक इंडिपेंडेंट किंग थे। अब इंडिपेंडेंट की एक्सपेंशन करेगा और एक्सपेंशन तो करेगा, मिडीवल सोसाइटी है, तो वो कॉन्फ्लिक्ट में आएंगे बीजापुर से। बीजापुर ने सोचा कि भाई कुछ ना कुछ तो यहाँ देखो करना पड़ेगा। तो बीजापुर का एक बड़ा ही फेमस प्रीमियर नोबल था जिसका नाम था Afzal Khan. Afzal Khan की लीडरशिप के अंदर दस हजार ट्रूप्स को भेजा बीजापुर के सुल्तान ने कि जाओ और जाके शिवाजी को हराओ। ये जो पूरी की पूरी कहानी है ये मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं, रेफरेंस वीडियो ये है। ये जो पहली वाली वीडियो है, rise of Shivaji, struggle with Afzal Khan, Shaista Khan, siege of Panhalgarh, तो ये अगर आप Afzal Khan मेरे नाम के साथ या फिर शिवाजी मेरे नाम के साथ यूट्यूब पे सर्च मारेंगे आपको ये पर्टिकुलर वीडियो मिल रख-, मिल जाएगी। किस तरीके से यहाँ पे Afzal Khan ने शिवाजी को फंसाने की कोशिश की, किस तरीके से खुद शिवाजी ने Afzal Khan को फंसा दिया, उसी के चंगुल में मार दिया, ये पूरी कहानी मैंने बताई है। थोड़ा और यहाँ पे ब्रीफ में इसके बारे में बात करते हैं। तो हुआ क्या यहाँ पे, Afzal Khan को भेजा गया यहाँ पे बीजापुरी ये शिवाजी को हराने के लिए। ठीक है भाई, ट्रेचरी उस समय पे कॉमन थी, ट्रेचरी मतलब धोखे से हराना। आप समझिए शिवाजी का जो मोडस ऑपरेंडी था लड़ने का वो था गुरिल्ला वॉरफेयर। देखिए ओपन फील्ड में शिवाजी का Afzal Khan से लड़ना थोड़ा मुश्किल था क्योंकि शिवाजी की आर्मी थोड़ी छोटी थी, Afzal Khan की आर्मी बड़ी थी, और ओवरऑल जो मराठास थे they were masters of guerrilla warfare. तो यहाँ पे शिवाजी ने क्या बोला कि भाई गुरिल्ला वॉरफेयर करेंगे, ठीक है, एकदम से चट्टान से बाहर निकल आई, पीछे से डंडा मार दिया, चाकू मार दिया, थप्पड़ मार दिया, फिर से चट्टानों में घुस गए, दुश्मन समझ ही नहीं पा रहा है कि कहां से अटैक होगा। ये जो गुरिल्ला वॉरफेयर है ना, ये हल्का फुल्का आपको तानाजी मूवी में भी दिखाया गया है। तानाजी मूवी में अगर आपने बहुत ध्यान से देखा हो तो जो अजय देवगन है वो अपने साथियों के साथ एकदम से सड़क पे चल रहे एक ग्रुप को अटैक कर देता है। इसी को आप गुरिल्ला वॉरफेयर बोलते हो। कब किस तरफ से आएगा दुश्मन और कैसे मारेगा और कैसे चला जाएगा, वापस गायब हो जाएगा, ये पता ही नहीं चलता अपोजिशन को। इसको आप बोलते हो गुरिल्ला वॉरफेयर। बहरहाल Afzal Khan और शिवाजी की लड़ाई की बात की जाए तो Afzal Khan ने एक इनविटेशन भेजा शिवाजी को पर्सनल इंटरव्यू का, और Afzal Khan ने शिवाजी को बोला, झांसा दिया कि भाई आप आ जाओ, हमारे साथ मिल जाओ, अगर आप हमारे साथ मिल जाओगे तो मैं बीजापुर के सुल्तान के साथ आपकी सुलह करा दूंगा, आपको माफी दिला दूंगा। अफजल, Afzal Khan ने यहाँ पे पासा फेंका और ट्रैकरी थी भाई, कॉमन है ट्रैकरी तो उस समय पे। शिवाजी भी ट्रैकरी में मास्टर थे भाई, वो खुद ही एक एडमिनिस्ट्रेटर थे, खुद इतनी जगहों पर राज कर रहे थे, तो उस इंसान को तो पता ही था कि Afzal Khan पागल बनाने की कोशिश कर रहा है। तो शिवाजी गए Afzal Khan से मिलने, लेकिन शिवाजी इस बात के लिए प्रिपेयर्ड थे। ये जो शिवाजी महाराज की और Afzal Khan की जो लड़ाई थी ना, इसको बैटल ऑफ प्रतापगढ़ भी कहा जाता है। अगर आप देखो तो प्रतापगढ़ फोर्ट है, मुंबई से बहुत ज्यादा दूर नहीं, महाबलेश्वर एक हिल टाउन है, महाबलेश्वर से पास में ही प्रतापगढ़ फोर्ट है। ये प्रतापगढ़ फोर्ट शिवाजी महाराज ने ही बनवाया था। तो इसी प्रतापगढ़ फोर्ट के नीचे लड़ाई हुई थी किसकी? Afzal Khan की और शिवाजी की। ठीक है, 10 नवंबर 1659 को ये लड़ाई हुई थी। ओके, तो बैटल ऑफ प्रतापगढ़ के बारे में भी बेसिक जानकारी कर ली। तो यहाँ पे ओवरऑल जब Afzal Khan ने शिवाजी को बुलाया तो शिवाजी गए, शिवाजी एकदम प्रिपेयर्ड गए और उन्होंने खुद ही Afzal Khan को यहाँ पे मार दिया, बहुत ही डेयरिंग और कनिंग मैनर में। तो कुल मिला के जो Afzal Khan बहुत हीरो बन रहे थे और सोच रहे थे कि शिवाजी को उल्लू बना लेंगे, वो खुद ही यहाँ पे मारे गए। और जब Afzal Khan मर गया तो लीडरलेस आर्मी हो गई, लीडरलेस आर्मी हो गई तो शिवाजी ने दौड़ा दौड़ा के मारा इनकी आर्मी को, इनके सारे गुड्स और इक्विपमेंट्स कब्जा कर लिए, इनकी आर्टिलरी के ऊपर कब्जा कर लिया। और जब यहाँ पे मराठा ट्रूप्स जीते उसके बाद उनके अंदर एक खुशी की लहर आ गई। उसके बाद उन्होंने पन्हाला के पावरफुल फोर्ट में भी कब्जा कर लिया, साउथ कोंकण कोल्हापुर डिस्ट्रिक्ट, एक बिल्कुल आप कह लो एक्सटेंसिव स्प्री सी शुरू हो गई, जीतना ही शुरू हो गए यहाँ पे मराठा सरदार, जहां पे मराठा जा रहे थे जीत के ही आ रहे थे। यहाँ पे शिवाजी महाराज बन गए एक लेजेंडरी फिगर, लोग इन्हें पूजने लगे, बहुत बड़े फिगर बन गए ये, बहुत फेमस हो गए। इनकी जो बात कहते हैं ना कि जब एक इंसान बहुत फेमस हो जाता है तो उसकी स्टोरी बोली जाती है। अब उस समय पे कोई लाइव न्यूज चैनल तो आते नहीं थे, तो भैया जगह जगह पे कि, किताबों में, कहानियों में, पोएम्स में शिवाजी को प्रेस किया जाता था, उनके वैलर को प्रेस किया जाता था। ठीक है, तब आप देखोगे कि बहुत सारे लोग अब मराठा आर्मी ज्वाइन करना चाहते थे, शिवाजी महाराज के फॉलोअर बनना चाहते थे। इनफैक्ट बहुत सारे अफगान मर्सिनरीज, अफगान फाइटर्स जो कि पहले बीजापुर के सुल्तान के अंदर काम कर रहे थे, वो बोल रहे थे कि अब हम शिवाजी के अंदर काम करेंगे। ओके, और ये सब चीजें कौन देख रहा था? औरंगजेब देख रहा था। और आप बहुत आराम से सोच सकते हो कि क्या कभी भी औरंगजेब को यह पसंद आएगा कि एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल जिसने कहीं ना कहीं पहले औरंगजेब को चैलेंज किया है वो इतना ज्यादा ताकतवर हो रहा हो। ऑब्वियस सी बात है, औरंगजेब को ये बिल्कुल भी फूटे आंख नहीं सुहाएगा। ओके, तो यहाँ पे औरंगजेब ने जो डेक्कन का मुगल गवर्नर था Shaista Khan, ओके, इससे बोला कि कैसे ना कैसे करके शिवाजी को कंट्रोल में करो। Shaista Khan औरंगजेब के थ्रू, मतलब फैमिलियर रिलेशंस थे, औरंगजेब के थ्रू थ्रू मैरिज कनेक्टेड था, ठीक है ना, फैमिली में मैरिजेस हो जाती थी। तो Shaista Khan को यहाँ पे डिप्लॉय किया गया। शुरुआत में Shaista Khan पहुंचे, शिवाजी के साथ लड़ाई शुरू हुई। अब शुरुआत में लड़ाई थोड़ा बहुत Shaista Khan के फेवर में चली गई, शिवाजी के अगेंस्ट चली गई। पूना के ऊपर कब्जा कर लिया Shaista Khan ने 1660 में और इसको अपने हेडक्वार्टर्स बना लिया। ओके, फिर कोंकण के इलाके पे अपनी फोर्सेस भेजी Shaista Khan ने शिवाजी से ओवरऑल कोंकण का इलाका छीनने के लिए। ओके, यहाँ पे शिवाजी का फिर से गोरिल्ला वॉरफेयर शुरू हुआ। जो मराठा डिफेंडर्स थे बहुत ताकत से लड़ रहे थे, उसके बावजूद बहुत हद तक नॉर्थ कोंकण के इलाके के ऊपर Shaista Khan ने कंट्रोल पा लिया। क्योंकि समझिए, भले ही शिवाजी और उनके जो मराठा फाइटर्स थे वो गोरिल्ला वॉरफेयर में हिट था, लेकिन मुगल इंपीरियल आर्मी अभी भी बहुत स्ट्रांग थी, उसको हरा पाना आसान नहीं था। ओके, अब यहाँ पे कुछ बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चाहिए था Shaista Khan को हराने के लिए, और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीजें करने में शिवाजी महाराज माहिर थे। शिवाजी महाराज को लगा कि यार ये जो लीडर है अगर इसको हम एलिमिनेट कर दे या इसकी डिग्निटी को नीचे गिरा दें तो कुछ ना कुछ हो सकता है। तो शिवाजी महाराज ने एक बहुत जबरदस्त बोल्ड स्टेप चढ़ा। पूना में रात के समय पे Shaista Khan का जो हरम था उसमें घुस गए शिवाजी महाराज और वहां पे Shaista Khan के ऊपर अटैक कर दिया। इसके एक बेटे को मार दिया, इसके एक कैप्टन को मार दिया। Shaista Khan यहां मरते मरते बचे शिवाजी के हाथों। ऑलमोस्ट शिवाजी ने Shaista Khan को यहाँ पे मार ही दिया था, जैसे तैसे करके बच गए। अब सोचिए, Shaista Khan के लिए चुल्लू भर पानी में डूब मरने वाली बात थी कि भाई अकेले एक मराठा सरदार यहां घुस गया और ऑलमोस्ट इसकी जान ले गया, इसके बेटे को मार दिया, इसके जनरल को मार दिया, और ये इतनी सिक्योरिटी के बाद भी कुछ नहीं कर पाया। तो जो ओवरऑल जब ये न्यूज निकल के आई ना, तो Shaista Khan हारा और इतनी बुरी तरीके से ह्यूमिलेट हुआ, मतलब मुगल पावर ह्यूमिलेट हुई। औरंगजेब को Shaista Khan पे इतना गुस्सा आया कि औरंगजेब ने Shaista Khan को बंगाल ट्रांसफर कर दिया। Shaista Khan जाना चाहता था, औरंगजेब से मिलना चाहता था, औरंगजेब से माफी मांगना चाहता था, चीजें समझाना चाहता था, औरंगजेब मिला ही नहीं उससे, उसने मिलने से मना कर दिया। ठीक है, तो उसके बाद शिवाजी ने जो अपना एग्रेसिव स्टांस था उसको कमजोर नहीं छोड़ा, एकदम से शिवाजी ने सूरत के ऊपर अटैक कर दिया। और सूरत में जो प्रीमियर मुगल, बेसिकली सूरत एक प्रीमियर मुगल कोर्ट था, बहुत हद तक जो मुगलों का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता था वो सूरत के थ्रू होता था। तो सूरत को यहाँ पे लूटा सोलह में शिवाजी ने, और बहुत सारा पैसा मिला यहाँ पे शिवाजी को सूरत लूटने से। इससे दो चीजें हुई, एक तो शिवाजी के फाइनेंसेस तो स्ट्रांग हुए ही हुए, औरंगजेब को धक्का लग गया। औरंगजेब को लगा कि यार मेरे ही इलाके में घुस के बस सब कुछ लूटे रह रहे। तो कुल मिला के अगर आप देखोगे तो बहुत हद तक यहाँ पे शिवाजी ने औरंगजेब के नाक में दम कर दिया था। लेकिन औरंगजेब का जो मास्टर कार्ड था, जो तुरुप का इक्का था, अभी आना बाकी था, और वो था राजा जयसिंह।
Shaista Khan को तो यहाँ पे एलिमिनेट कर चुका था शिवाजी, लेकिन जयसिंह को किस हद तक एलिमिनेट कर पाएंगे इसको हम लोग अगली वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। So thank you for watching friends, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, हो सके दोस्तों तो ज्वाइन बटन दबा के जरूर हेल्प करें। आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है, तो please click the join button if possible. साथ साथ इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए, telegram group ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अगर आपके कुछ व्यू पॉइंट्स हैं, कुछ इनपुट्स हैं, कुछ नई चीज आप बताना चाहते हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में बताइए। डेफिनेटली बाद में जब भी मैं पढ़ूंगा तो अच्छे कमेंट को पिन कर दूंगा। Have a great day friends, good bye. पढ़ते रहिए, ध्यान रखिए अपना।